धान की रोपाई होने के बाद किसान भाइयों, धान की फसल में जिंक और सल्फर का प्रयोग कब करना चाहिए, जिंक सल्फर कैसे काम करते हैं, मार्केट में अलग अलग कॉम्बिनेशन के साथ किसान भाइयों को जिंक और सल्फर मिलते हैं, तो किसानों को कौन सा जिंक और सल्फर प्रयोग करना चाहिए, जिंक सल्फर देने से क्या फ़ायदे होते हैं। आज के इस वीडियो में आपको ए टू जेड संपूर्ण जानकारी मिलेगी, जिससे किसान भाई भी आसानी से अपने धान की फसल में इन दो चीज़ों का प्रयोग कर काफ़ी बढ़िया रिजल्ट ले सकते हैं। किसान हित में वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिए। जो नए साथी हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, घंटी के निशान को दबाए, जिससे आगे भी आपको इसी प्रकार की खेती बाड़ी से जुड़ी जानकारी मिलती रहे। किसान साथियों, धान की रोपाई होने के बाद शुरुआती 10-15 दिनों में ही आपको अपने खेत में जिंक और सल्फर का प्रयोग कर देना चाहिए। धान की रोपाई के बाद शुरुआती 15-20 दिनों में अगर इन दो चीज़ों का प्रयोग आप करेंगे तो इनका रिजल्ट काफ़ी बढ़िया मिलेगा, क्योंकि जिंक एक प्रकार से पौधे की जड़ों का विकास करता है। शुरुआत में रोपाई के बाद अगर जड़ों का विकास अच्छा होगा तो जड़ें ज़मीन में गहराई तक जाएगी, जिससे पौधे में नए नए कल्लों का निर्माण होगा। सल्फर पौधे को फंगस, कीट एवं बीमारियों से बचाता है। शुरुआत में अगर सल्फर का प्रयोग करेंगे तो पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, जिससे भी पौधा पीला नहीं पड़ता है, पौधे की ग्रोथ और बढ़वार काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। बात करें इन चीज़ों का किस प्रकार से आपको प्रयोग करना है, तो किसान भाइयों जिंक और सल्फर का प्रयोग आप एक साथ कर सकते हैं, जिसके रूप में किसान भाई जिंक सल्फेट का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें जिंक की मात्रा ज़्यादा रहती है और थोड़ी मात्रा में सल्फर की मात्रा भी मिल जाती है। वैसे जिंक की ज़्यादा आवश्यकता होती है, इसलिए किसान भाई जिंक सल्फेट का प्रयोग करें ताकि दोनों ही तत्वों की पूर्ति आपके खेत में हो जाए। अगर बात करें इनके प्रयोग के सही समय की, तो किसान भाइयों धान की रोपाई के बाद जब आप यूरिया देते हैं तो इन चीज़ों का प्रयोग भी उसी समय पर कर सकते हैं। किसान भाइयों इनकी मात्रा के बारे में बात करें तो किसान भाइयों आपको जिंक सल्फेट 21 प्रतिशत मार्केट में मिल जाता है, जिंक सल्फेट 33 प्रतिशत भी मिल जाता है। आप चाहे तो जिंक सल्फेट 33 प्रतिशत का प्रयोग कर सकते हैं। पाँच से सात के जी या अधिकतम आठ के जी एक एकड़ में आपको प्रयोग करना होता है। वैसे इन तत्वों की हर साल आवश्यकता नहीं होती है। पिछले साल अगर इन चीज़ों का प्रयोग किया है खेत में तो इस साल कम मात्रा के साथ प्रयोग कर सकते हैं। इन चीज़ों का प्रयोग करने से आपको तुरंत रिजल्ट मिलना शुरू हो जाता है। अगर आप शुरुआती पंद्रह दिनों में इनका प्रयोग करेंगे तो जैसे ही धान की फसल जड़ें पकड़ती है मिट्टी को आसानी से, तो उस समय पर कल्लों की भरमार आपको मिलेगी, कल्लों की संख्या बढ़ेगी, पौधे की ग्रोथ तेज़ी से बढ़ेगी, पौधे में पीलापन नहीं आएगा। इन चीज़ों का प्रयोग आप यूरिया के साथ कर सकते हैं, जिससे यूरिया का रिजल्ट भी आपको मिलेगा और इनका रिजल्ट भी मिलेगा, से आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। धान की फसल एकदम हरी भरी स्वस्थ नजर आएगी, पौधे में कल्लों की भरमार हो जाएगी। किसान भाई इस प्रकार से धान के खेत में जिंक और सल्फर का प्रयोग कर धान के उत्पादन को बढ़ा सकते हैं।
धान में कल्लों को बढ़ा सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।